वेल्कम बैक एगें के इसके सवर आपसे भी लोगोब करता हूं कि आपसे भी लोग मसत हूंगे मैं समय लेकिया आप तरह फिर से एक और ने मौड पर वीडियो तो गई आज किस मौड पर हम करने वाले हैं और डी ए6 के मौड पर व्यू और आपने कार को देख लिए मैं अब आपको कार का 360 व्यू दिखाऊंगा और पीछे ओडी के लोगों की बैजिन देख सकते हूं चार चोड़ी और साइट से आप लोग देख सकते हैं किती मस्त लगती है सिल्वर क्लर की इसमें डोर गार्ड निश है और फरन्ट से आप लोग देख सकते हैं उसकी डियार यह पैसेंजर का डोर को जाएगा गाइस इसमें आपको बोर्नट एंड रियर मतब डिक की खोलने का आप्शन नहीं मिलता है इसमें यह फीचर नहीं आता है तो गाइस मैं आपको इसका इंटीरियर दिखा देता हूं आप इंटीरियर देख सकते हूं किता मस्त लगता एक आपको पैसेंजर साइट से जी इसका दिखा देता हूं कैमरा खोलके तो आप और अच्छे से जिस्टिफाय हो पाएगा तो खाईगा तो आप देख सकते हूं किता मस्त लगता है इसका Automatic का गेर नॉफ देख सकते हूं किता मस्त लगता है और इसकी सीट मैट लेकी भीए ह कैमरा ओन करके तो आपको और अच्छे से दिख पाएगा तो आप देख सकते हो कि पीछे से बैट की सीट भी कैसी रियलिस्टिक लगती है और मैट भी अच्छे से दिखती है तो गाईज अगर मैं मॉड की ओवराल बात करूँ तो मॉड बहुत जादा मस्त है रियलिस्टिक के दिखने में और आपने तो देखी लिया अभी वीडियो में तो गाईज टाइम आ चुका है इसकी ड्राइब लेने का एंड ड्राइब की वीडियो को आप पूरा देखना तो आपको मज़ा आएगा इसकी पूरी टेस्टिंग करके बताऊंगा इसकी ब्रेकिंग कैसी है और यह कितना भाग जाती है इसकी टॉप स्पीड कितना क्रोस कर लेती है तो आप देख सकते होगे कितनी मस्त लग रही है ब्लैक कलर की इसमें आपको और भी कलर आप्शन मिलेंगे जब आप इसको डा किए तो आप मुझे comment भी कर सकते हो या फिर आप मुझे DM कर सकते हो Instagram का link मैंने description में दे रखा है तो आप वहाँ पर जाके मुझे follow भी कर सकते हो और DM भी कर सकते हो वहाँ पर भी आपको भर mod की update मिल जाएगी तो आप रोड पर चलते वे देख सकते होगी किती मस्त लग दी ब्लैक कलर की अगर मैं इसकी controlling की बात करूँ तो controlling भी बहुत अच्छी है breaking में break मार के दिखा देता हूँ देख सकते हो तो अगर मैं breaking की बात करूँ तो breaking भी बढ़िया है और controlling में काफी सही है और भागती भी काफी सही है अभी मैं आभी आपको और बढ़ा कर दिखाऊंगा जहां पर थोड़ी खुली रोड आईगी कि इसका महर कार के मौड में यही दिख्केत होती है आप देख सकते हो साइड साइड पिलर इसके जो की फटेवे हैं थोड़ से बट यह की कार चलने में काफी सही है एंड गाइस इसका स्पीड़ो मेटर वर्क नहीं करता है क्या पता आगे दूसरे अपडेट में इसका स्पीड की बात करूँ तो यह आराम से 205 या पर 205 तक आराम से क्रॉस कर जाती है अगर मैं मौड की बात करूँ तो मौड रियलिस्टिक है और आपको बहुत ज्यादा मज़ा आएगा इसे खेलने में तो खेलने के लिए आपको करना पड़ेगा इसे डाउनलोड लिंक है दिस्क्रिप्शन में तो आप हाँ पर जाके से डाउनलोड कर सकते हो और जो भी वीडियो को पहली बार देख रहा है या फिर चैनल पर पहली बार आता है और गाइस प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर देना और बैल नॉटिकेशन जरूर प्रेस कर देना ताकि आपको मेरी ह अगले मॉड एंद अगली वीडियो में झाल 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 झाल